Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे mogra plant की केयर के बारे में कि हमें अपने प्लांट की देखभाल किस तरह से करनी है ताकि हमारे प्लांट पर फ्लावरिंग भी अच्छी हो और हमारा प्लांट भी हेल्दी बना रहे। साथ ही में इसकी प्रोपोगेशन के बारे में भी हम बात करेंगे कि इसको प्रोपोगेट किस तरह से किया जा सकता है। तो देखिए, सबसे पहले आप मेरा ये प्लांट देखिए, इसमें कितने अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है और बहुत सारी बर्ड्स भी बनी हुई हैं। और देखिए, प्लांट भी बिल्कुल हेल्दी है, इसमें किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। हालांकि अभी मेरे पास चार प्लांट और हैं, तो वो भी अभी मैं आपको दिखाती हूँ। इसके जो फ्लावर होते हैं वो स्टार की तरह होते हैं और फूलों में से तो खुशबू आती है, आप सभी लोग जानते हैं। तो देखिए, जिन लोगों का ये सवाल है कि उनके प्लांट में फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो उनको क्या करना है, तो देखिए आज की इस वीडियो में सिर्फ एक बात मैं ऐसी बताऊंगी कि उस बात को अगर आप फॉलो करोगे तो आपके प्लांट में फ्लावरिंग भी होगी, आपका प्लांट हेल्दी भी रहेगा। और जो लोग इस ट्रिक को अपना रहे हैं, इस ट्रिक को फॉलो कर रहे हैं, उनके प्लांट में फ्लावरिंग भी हो रही है इस टाइम पर और उनका प्लांट हेल्दी भी है। तो वो लोग मुझे कमेंट करके बताना कि जो मैं ट्रिक आज की इस वीडियो में बता रही हूँ क्या वो सही है, क्या उनके प्लांट में भी फ्लावरिंग हो रही है। तो देखिए, करना क्या है, कुछ गार्डनर्स कहते हैं मोगरा के प्लांट के लिए कि ये वाला फर्टिलाइज़र दीजिए, वो वाला दीजिए, लेकिन मैं क्या करती हूँ, अपने प्लांट में मेरे पास लगभग चार प्लांट इसके हैं, मार्च के मिड में या फिर मार्च के एंड में अपने प्लांट को जिस भी पोट में लगा हुआ है उस पोट से निकाल करके लगभग 40% इसकी रूट्स को मैं कट कर देती हूँ, यानी कि प्रोन कर देती हूँ, और प्लांट की सारी मिट्टी बाहर निकाल कर उसमें 20% गोबर की खाद और एक मुट्ठी नीम खली मिक्स करके मैं अपने प्लांट को दोबारा से रिपोर्ट कर देती हूँ। और रिपोर्ट करने के लगभग वन मंथ बाद मैं अपने प्लांट को लिक्विड फर्टिलाइज़र देना शुरू करती हूँ। गोबर की खाद और मस्टर्ड केक का दोनों का मिक्स करके फर्टिलाइज़र बनाती हूँ और 10 दिन में एक बार अपने प्लांट को देती हूँ। उसी का ये रिजल्ट है। आप देख सकते हैं मेरे प्लांट में कितनी अच्छी फ्लावरिंग भी हो रही है और प्लांट कितने ग्रीन और हेल्दी बने हुए हैं। एक प्लांट मेरा ये है, इसके जो फ्लावर्स का साइज होता है वो थोड़ा सा बड़ा रहता है, जैसे मिनिएचर रोज़ रहते हैं, और इसकी जो लीव्स होती हैं वो भी थोड़ा सा राउंड शेप में रहती हैं, थोड़ा सा बड़ी रहती हैं। और इस प्लांट को आप बेल की तरह भी ग्रो कर सकते हैं। जैसे कि आपको ये ब्रांच नज़र आ रही है, इस ब्रांच को अगर आप किसी स्टिक का सहारा दे देंगे, स्टिक पर चढ़ा देंगे तो ये आपकी बेल भी बन जाएगी। तो अगर आपके प्लांट में फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो ये काम आप इस टाइम भी कर सकते हैं, यानी कि जिस भी पॉट में आपका प्लांट लगा है अपने प्लांट को बाहर निकालिए और नीचे से 30% सोयल को हटा दीजिए, यानी कि रूट्स को ट्रिम नहीं करना, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना, बस 30% सोयल को हटाना है, क्योंकि अब इसका फ्लावरिंग का टाइम है। तो रूट्स वगैरह जैसे आप ज़्यादा कट कर दोगे तो फिर ये अपनी ग्रोथ करने में ही रह जाएगा, तो फ्लावरिंग का टाइम निकल जाएगा।
अगर मार्च में इस काम को हम करते हैं तो मार्च में 40 या 50 परसेंट भी रूट्स को ट्रिम कर सकते हैं। और अगर आपका प्लांट रूट बॉन्ड हो रहा है तो रूट बॉन्ड होने की वजह से भी फ्लावरिंग नहीं होती है, तो इस टाइम पर उस प्लांट को भी आप रिपोर्ट कर सकते हैं। आप देखोगे रिपोर्ट करने के 20 से 25 दिन बाद ही आपके प्लांट में बड्स बनना स्टार्ट हो जाएंगी, यानी कि फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो इस टाइम पर आप निश्चिंत होकर अपने प्लांट को रिपोर्ट कर दीजिए। जैसा कि मैंने बताया कि पूरी सोयल को बाहर निकाल लीजिए, उसमें 20 परसेंट गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट भी आप ले सकते हैं और एक मुट्ठी नीम खली ऐड करके मिक्स करके आप अपने प्लांट को रिपोर्ट कर दीजिए। और देखिए एक प्लांट मेरा ये है, इसमें बर्ड्स अभी बन रही हैं। ये बर्ड्स बनने से पहले इस प्लांट में दो तीन बार फ्लावरिंग आ करके जा चुकी हैं, यानी कि अप्रैल से इनमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है और लगभग अक्टूबर नवंबर तक ये फ्लावरिंग लगातार करते रहते हैं। इनके जो फूल होते हैं जब वो स्पेंड हो जाते हैं तो फूल स्पेंड होने के 15 से 20 दिन बाद इनमें दोबारा से बड्स बन जाती हैं, फ्लावरिंग हो जाती है। तो इनमें ऐसे ही लगातार फ्लावरिंग होती रहती है। तो देखिए अब बात करते हैं कि इनकी प्रोपगेशन की। तो देखिए कटिंग से ये बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं। तो देखिए कटिंग इसकी कैसी लेनी है, कम से कम छः से सात इंच की कटिंग लेनी है इस तरह से, क्योंकि इसके जो नोड एरिया होते हैं वो थोड़ा सा दूरी पर होते हैं और कटिंग के कम से कम तीन नोड एरिया सॉइल के अंदर होने चाहिए। तो देखिए इस तरह से इसकी जितनी भी एक्स्ट्रा लीव्स हैं उन सबको मैं हटा लूँगी। हटाने के बाद कटिंग पर एलोवेरा जेल लगा लेंगे। एलोवेरा जेल इसलिए मैं कहती हूँ, एक तो ये रूटिंग हार्मोन का भी काम करता है, दूसरा ये कटिंग को कभी भी ख़राब नहीं होने देता। और देखिए जैसा कि अब रेनी सीजन चल रहा है तो इस टाइम पर आप इनकी कटिंग्स को लगा दीजिए, क्योंकि रेनी सीजन में कटिंग बहुत ही तेज़ी से और बहुत ही जल्दी ग्रो होती है। और देखिए एक दो तीन ये नोड एरिया होते हैं, इनको नोड एरिया बोलते हैं। यही तीन नोड एरिया हम सॉइल के अंदर दबाएंगे, यहीं से इनमें रूटिंग स्टार्ट होगी। तो देखिए बस इस तरह से हम अपनी कटिंग को लगा लेंगे। लगाने के बाद 10 से 15 दिन के लिए इसको शेडी एरिया में रखेंगे और जब भी हमारे यहाँ बारिश होगी तो बारिश के पानी में ज़रूर रखेंगे। तो बस आज की वीडियो में जो आपको मैंने ट्रिक बताई है, तो इस ट्रिक को अगर आप फॉलो करोगे तो आपकी कटिंग भी ग्रो होगी और आपके प्लांट में फ्लावरिंग भी होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की ये वीडियो? अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you.